हेलो फ्रेंड्स जैसा कि आप लाश्ट वीडियो में देखे होंगे टीयस सेवन एंडरोइट का रिस्टेडियो का बूट लोगो स्मार्टफोन को यूज़ करके किस टाइप से बनाया जाता है यदि आप वो वीडियो अभी तक देखे नहीं हो तो प्लीज नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहाँ से आप वीडियो क्लिक करके देख सकते हो या आप कंप्यूटर से बूट लोगो डिजाइन करना चाहते हो तो उसकी भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहाँ से आप चेक करके बूट लोगो बना सकते हो इस वीडियो में बताऊंगा बूट लोगो जो आप डिजाइन किये हो उस वूट लोगो को टी से वेन एंडॉट कारि स्टेडियो में किस टाइब से से शिट क्या जाता है तो आप जो वूट लोगो डिजाइन किये हो उसको सबसे पहले आप पैंड्राइब में कॉपी कर लो दियान रखना pen drive में किसी folder के अंदर नहीं होना चाहिए pen drive में सबसे बाहर में रखना है और उसको rename करके सबसे पहले आप उसको boot logo.bmp इस name से save कर लो then आप pen drive को ts7 android car studio से insert करोगे तो मैंने यहाँ पर insert कि आप देख सकते ऊपर में USB की यह icon आ रही है then मैं यहाँ पर check करके दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पर file manager को open करके दिखा दे रहा हूँ यहाँ पर boot logo की file जो मैंने design किया हुआ है यहाँ सबसे last में boot logo.bmp इसको मुझे set करना है मैंने एक car की logo sample के लिए बना हुआ है तो उसके बाद आप setting में चले जाओ then factory then यहाँ पर password डालना 4x8 जहां रखना आप pen drive में सबसे बाहर की folder में boot logo को save करना then logo setting then यहाँ पर आप search करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो सबसे first में जो मैंने design किया हुआ है और उसको select करने के बाद नीचे set logo पर ok करना है ok करने के बाद यह set हो चुकी है मैं चेक करके दिखा दे रहा हूँ इसकी power off करके on कर रहा हूँ तो power off करके on करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो जो मैंने boot logo बना हुआ था वो यहाँ पर display कर रही है boot होने के time में जो मैंने player को restart किया तो आप इस type से TS7 में custom boot logo जो design करके आप पेंडाय में लेके set कर सकते हो थैंक यू झाँ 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 झाँ